हेलो माई डियर स्टुडेंट मैं हूँ अनवेश तिवारी प्रोग्रामिंग किंग स्क्रीर से आप सभी का हादिक स्वागत और आए शुरू करते हैं आज की क्लास जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि MD5 Hacer का प्रियो करके आप कोई भी पासवर्ड हैस करते हैं तो वो आसानी से क्रेक किया जा सकता है तो आएए इस टुट्यूर्यल में समझते हैं कि हम किस हैसिंग फंक्शन का प्रियो करके अपने पासवर्ड को हैस करके सुपर सिक्यूर बना सकते हैं अपने डेटावेस में प्रॉपरली वेसे स्टूर कराता है पहले तो उसके लिए आप फिर्टली एक्सेस यूर डेटावेस ऑके मैं sql injection अचार इसके लिए मैं कोई नया जो है टेबल मैं मनाता हूं मैं जाता हूं यूजर मैं कि यूजर में सीषर ओर्टलूम स्टूर हूंट अब यह है नेम्वी मै charging in देखनाओ अब यह हैं इसी में अगय और जो है टेबल एक 살아 कोल मैं और सावाब कर लेता हूं ठीक है उसी में हम लोग जो है अपने पाश्वोर्ड को इस्टोर करवाएंगे ठीक है यहाँ पे जाके आप एकनाम दे दीजिए पाश्वोर्ड इसकी और केर कर दीजिए तो बंदे देखर कि इसको जो है सेफ कर दीजिए ठीक ना अब वहाँ से जो भी वैल्यू आएगी उसको हम इसी अपने यूजर समेश जाके इस्टोर करवा देंगे कैसे इस्टोर करवाएंगे आई यह समझते हैं यूजर ने बेज़ा वहां से अपना नाम यानि यूजर नेम मैं ले लेता हूँ यूजर नेम ठीक ना उसी यूजर नेम को मैं दे रहता हूँ वैल्यू कौन सी यूजर नेम की जो कि यहां से आ रहा है इसको मैं इस वैरेबल में भेज़ दे रहा हूँ ठीक ना अफ्टर आल इस सारे चीज़ एक बार आप कॉपी कर लो अभी पास्वोट को भी लेना है ना मों को यहां से हमको नेम जो यूजर एंटर कर रहा हूँ और पासवोट यह दूज्जय भी डिया जाती है हैंसे अब एक कोरी चलाएंगे इसको कैसरा कर रहने हे तो है यहां से हुआ है six अब हम यहाँ पर एक क्वेरी चलाते हैं यूजर्स इंटर करने के लिए इसको हम रेफरेंस देते हैं कनेक्शन का अच्छा कनेक्शन मैंने यहां पर बना रखाया क्या है अब यहां पर क्वेरी चला दो आप कैसी क्वेरी इंसरेशन के अब बोल दो कि इंसर्ट इन्टो यूजर्स ठीक ना यूजर्स इंसरेशन क्या यूजर्स में जाना है अच्छा जी यूजर्स में जाना है नेम मैं फिर जाना है इमेल फिर जाना है प international है अपर इमाल फाइंda अब लिएग्या होगी Glad लोग देख लेते हैं value जैसे तो पहले आप जान दी है placeholder के जरीए देना डारेक्ट तो दे नहीं सकते है क्यों उनको filter भी तो करना होता है name email और password find good अब यह इसको हम execute करवाते है आप यहां से इसको जो है copy कर लो ठीक है इसको execute करवादो execute कैसे करवाना है आपको पता ही है कि भाई जो आपने placeholder की जगह पर name दिया है उसको आप value दे दो इस नाम की ओकी फिर जो आपने placeholder की जगह पर email का पता रखा है वो आप दे दो यह email फिर जो आपने पासवर्ड का placeholder दिया है उस पासवर्ड को value दे दो किसकी इस पासवर्ड की बट हमको यहीं पर ध्यान देना है यहीं पर हमको पासवर्ड को हैस करना है कैसे आप इस function का प्रियोग करिए पासवर्ड हैस करने के इस super secure function इस में आप दे देजिए यह जो पासवर्ड उपर से आप का रहा है इसा algorithm यह है पासवर्ड को encrypt करने की इसको आप as it is लिखती जिए bccrypt it's a very good algorithm अब चली देखते हैं कि हमरा पासवर्ड किस प्रकार से डेटाबेस में जा रहा है वेरी गुड नव लेटास सी इसा कि यह मेरा फॉर्म है अच्छा दी जो आलस नंगर पहा जो आलस जो आलस जो आलस जो आलस यहां पर आपको कोट्स लगाने है ना भूल गया था इसलिए मिस्टेकिंग तो होती रहती जो प्रॉब्लम इस मेक में बेटर हाजी अब आ यह चेक करें क्या बोल रहा है वा फाइन यहां पर मैं कोई भी एक वैल्यू देता हूँ पीकर यह क्या बोल गया हूँ हाई हाई कोट पी चलता है यह मैंने प्रेपेर हैं पे नहीं लिखा यह जब एक्सेक्ट्यूट आप कर रहे हो तो प्रेपेर दो लिखना ही पड़ेगा क्यों यह मैं बूल गया था यह लोट चेक वापन यह थाता है मैंने थाता है यह आ गया रिमेलरी यह थेक्या आपका सुपर सीक्योर पासवड ठाह्या चलिए थैंक यू बेरी मिच फार वाचिंग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो जमें बै टेक केर